Hello frnd, kaise ho aap sab log। Frnd, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि PF में form 10C pension के लिए अप्लाई करके अपना पूरा पैसा कैसे निकाले, वो भी अपने mobile se. इसलिए फ्रेंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, पेंशन का सारा पैसा निकालने के लिए अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले तीन बातों का ध्यान रखना है। फ्रेंड, पहला, आपको अपना बैलेंस चेक करना है कि आपका टोटल बैलेंस कितना है, ताकि जब भी आपका क्लेम सेटल हो तो आपको पता लग जाए कि हाँ मेरा पूरा पैसा आ गया है। फ्रेंड, दूसरा, जिस बैंक अकाउंट में आप PF से पैसे ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं वो बैंक आपकी केवाईसी में अप्रूव होना चाहिए, जब भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। फ्रेंड, तीसरा सबसे ज़रूरी, PF में आपकी डेट ऑफ लिविंग अपडेट होनी चाहिए। उसके लिए आप यहाँ व्यू पर क्लिक करके सर्विस हिस्ट्री में चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेट ऑफ लिविंग दिख जाएगी, क्योंकि बिना इसके form -19 और form 10C open ही नहीं होंगे, सिर्फ फॉर्म 31 ही शो करेगा। फ्रेंड, अगर आपकी तीनों चीज़ एकदम ओके है तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे मैं आगे भी आपके लिए इसी तरह की नई नई वीडियो लाता रहूँ। फ्रेंड, सबसे पहले हम गूगल पर मेंबर होम टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ ऊपर राइट साइड में आपको एक एरो दिखाई देगा। बहुत से फ़ोनों में यहाँ पर थ्री डॉट्स होते हैं, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेस्कटॉप साइड का। इसके आगे जो बॉक्स बना हुआ है इस पर हम क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, उसके बाद जो हमारी कंप्यूटर की डेस्कटॉप साइड है वो हमारे यहाँ फ़ोन पर ओपन हो जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पर मेंबर होम पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर इस अलर्ट को क्लोज़ कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना UAN number और पासवर्ड टाइप करके लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद आपके रजिस्टर mobile नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। फिर यहाँ बॉक्स में ओटीपी टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ नीचे कैप्चा कोड टाइप कर देंगे। फिर यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ लेटर पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड देखिए हमारी PF साइट ओपन हो गई है। उसके बाद यहाँ पर हम ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ नीचे क्लेम फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, उसके बाद आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बैंक अकाउंट नंबर का। इसके आगे बॉक्स में अपना बैंक अकाउंट नंबर टाइप कर देंगे जो हमारा केवाईसी में अपडेट है। उसके बाद यहाँ वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे।
फिर यहाँ पर येस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इस पर हम क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है I want to apply for, इसके आगे जो एरो बना हुआ है इस पर हम क्लिक कर देंगे। फ्रेंड उसके बाद आपके सामने सारे फॉर्म ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर हम form_10c pension वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। फ्रेंड देखिए फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमें सबसे पहले अपना एड्रेस टाइप करना होता है। फ्रेंड एड्रेस में आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। फ्रेंड उसके बाद हमें यहाँ पर चेक और पासबुक अपलोड करना होता था, लेकिन अब EPFO ने यहाँ पर अपने सभी PF मेंबरों को बहुत खुश कर दिया है, क्योंकि अब आपको अप्लाई करते समय चेक और पासबुक की कॉपी बिल्कुल भी अपलोड नहीं करनी है। जैसे आप पहले यहाँ देखते थे कि चेक और पासबुक का ऑप्शन आता था, अब वो ऑप्शन EPFO ने यहाँ पर हटा दिया है। मतलब अब आपकी KYC में जो बैंक अप्रूव होगा उस बैंक अकाउंट में PF से आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो यह बहुत ही अच्छा यहाँ पर EPFO ने अपने सभी मेंबरों के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा आसान कर दिया है। अब इसमें आपकी सबसे बड़ी टेंशन ख़त्म हो जाएगी। जैसे पहले बहुत से मेंबरों का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता था कि चेक पर नाम नहीं है, चेक की क्लियर कॉपी नहीं है, चेक जॉइंट अकाउंट का है, या फिर पासबुक में फ़ोटो नहीं है, अगर फ़ोटो है तो फिर बैंक से अटैच नहीं है, पासबुक की कॉपी क्लियर नहीं है, ये सब रीज़न आते थे। लेकिन अब आपको इन सबसे छुट्टी मिल जाएगी और आपको अप्लाई करने में भी आसानी हो जाएगी। फ्रेंड एड्रेस टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे लेफ़्ट साइड में एक बॉक्स दिखाई देगा, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ गेट आधार OTP पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपके रजिस्टर mobile नंबर पर एक OTP send हो जाएगा। फ्रेंड अगर OTP ना आए तो आप यहाँ रीसेंड OTP पर क्लिक करके दोबारा से OTP ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ बॉक्स में OTP type कर देंगे। फिर यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा validate OTP and submit claim form का, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद हमारा form_10c सबमिट हो जाएगा। फ्रेंड देखिए फॉर्म हमारा सबमिट हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ क्लिक here पर क्लिक करके PDF फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड ऐसे आप अप्लाई करें, वो भी अपने mobile से, खुद बिना कंपनी के। और फ्रेंड आपको कोई प्रॉब्लम आती है अप्लाई करते समय तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर आप मुझे mail भी कर सकते हैं। मेरी mail आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।